डीसी तो हम जैसे डीसी फैंस जो डीसी के कार्टून देखकर बड़े हुए हैं और उनकी एनिमेटेड मूवीज देखकर वेट कर रहे हैं कि कब डीसी के अच्छे दिन आएंगे, और हमारे पास अभी एक ही सवाल बचा है।
साला समझ में नहीं आता प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम?
प्रॉब्लम यह है कि डीसी चूतिया है। और क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम यह है कि हम चाहते हैं कि डीसी में कोई प्रॉब्लम ही ना हो, लेकिन डीसी में कोई प्रॉब्लम ना हो, ये snyder Fans Ki Sabse Badi Problem है। बेसिकली हर फैन की लाइफ में एक उम्र आती है जब उसे रियलाइज होता है कि अब उसे अच्छी फिल्में, अच्छी स्क्रिप्ट्स और एक अच्छा यूनिवर्स चाहिए। पर अब हर फैन तो ऐसे मूव ऑन कर सकता नहीं ना, तो ये स्टार्ट करते हैं अपना रोना, गाली देते हैं, हैशटैग चलाते हैं और मूव ऑन ना कर पाओ तो परमानेंट बायकॉट। बायकॉट में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? कंप्लेंट करना, और इनका तो काम ही है हर चीज पे कंप्लेंट करना। बेसिकली अगर snyder के अलावा किसी ने डीसी फिल्म बना दी यानी प्रॉब्लम। snyder से पहले तो डीसी कुछ था ही नहीं ना। अगर सच में snyder पसंद है ना तो सपोर्ट करो, सपोर्ट करने जाने का नाटक मत करो, किसी नए बंदे को गाली देने के लिए मत ढूंढो, snyder की फिल्में देखो। snyder Fans के हर सवाल में ना दो सवाल छुपे होते हैं, लेयर्स होते हैं। तुम्हें लग रहा होगा कि ये तुमसे पूछ रहे हैं कि भाई snyder कट कैसा लगा, अगर तुम्हें अच्छा लगा तो ठीक, अगर गलती से भी तुमने मूवी में कोई कमी निकाल दी तो वो मूवी बनाई है इनके पप्पा ने, और अगर तुम्हें इनके पप्पा के विजन की डायरेक्ट की हुई मूवी नहीं पसंद, इसका मतलब तुम उनके पप्पा को हेट करते हो। snyder Fans को ऐसा क्यों लगता है कि zack snyder भगवान का रूप है? तुम जिंदगी में कुछ सीख सकते हो तो बस zack snyder से सीख सकते हो। और हाँ, वो दूसरे डायरेक्टर्स के बारे में कुछ भी बोले कोई टेंशन नहीं, पर अगर तुमने उनके snyder के बारे में जरा सी एक लाइन बोल दी तो थर्ड और फोर्थ वर्ल्ड वॉर एक साथ हो जाएगा। तुम james gunn को चूतिया बोलो कोई बात नहीं, मैंने snyder को क्रिटिसाइज कर दिया तो इतने भड़क जाते हैं कि हफ्तों तक गालियां खानी पड़े। और सुनो, ये snyderverse को सपोर्ट करने का ना बस नाटक करते हैं। एक फिल्म जिसमें Batman, Superman, Wonder Woman, DC के तीन सबसे फेमस हीरो थे, उस फिल्म के सेकंड वीक में इतना ड्रॉप मिला बॉक्स ऑफिस पे जितना जोर से ड्रॉप टाइटैनिक का जहाज नहीं हुआ। अरे वो मछलियों वाले एक्वामैन ने उससे डबल पैसे छाप लिए थे। बेसिकली उन्हें चाहिए कि पहले तुम लॉस में जाने वाली फिल्में बनाओ, कर्जे में डूब जाओ और फिर रोते हुए जब उन्हें थिएटर में बुलाओ तो वो नहीं आए, ताकि ये स्टैब्लिश हो जाए कि ये रिबूट जो ऑलरेडी मेस्ड अप यूनिवर्स की वजह से हो रहा है उसमें सबसे बड़े विक्टिम भी यही हैं, साले सेल्फिश कहीं के। अरे तुम dcu की मूवी देख लो, एक मूवी कैरेक्टर की पर्सनैलिटी जैसे दिखाती है, अगली मूवी उससे बिल्कुल अलग। और अगर वो दूसरी मूवी लोगों को पहली मूवी से ज्यादा पसंद आ गई तो तीसरी मूवी में उस कैरेक्टर की फिर से मार लो। सुपरमैन को इतनी अच्छी ओरिजिन दो, उसके बाद कुछ मत दो, ना कैमियो, ना पर्सनैलिटी, ना ही दूसरी मूवी। अरे बैटमैन को किलर बना दिया ठीक है, फिर एक माँ के नाम पे उसके अरमान क्यों जगा दिए, ताकि डेडपूल 2 में वेड उस सीन पे मीम बना सके। इनकी माँ का साला पहले दो साल वेट करो यूनिवर्स की दूसरी मूवीज रिलीज करने का, फिर लोगों को अगर वो पसंद नहीं आई तो ऐसा नहीं कि उसे सुधारें, जल्दबाजी में अगले ही साल एक कचरा मूवी ड्रॉप कर दो। अरे इतनी जल्दी तो टॉक्सिक गर्लफ्रेंड रंग नहीं बदलती जितनी जल्दी इनके कैरेक्टर का पर्सोना बदल जाता है। डेविड ने हमाडा को निकाला तो डेविड snyder Fans का गॉड बन गया, उसकी पूजा होने लग गई।
उसने मूवीज कैंसिल कर दी तो उसके नाम पे हैशटैग चल गए कि ये तो कितना अच्छा है, पर जैसे ही उसी डेविड ने james Gunn को हायर कर लिया, इन लोगों ने उसको भी गालियां देना चालू कर दिया। तुमने कभी सोचा है ऑफिशियल रिबूट ब्लैक एडम के बाद क्यों आया और डेविड ने सुपरमैन को ब्लैक एडम में आने से क्यों नहीं रोका? क्योंकि उसने सोचा होगा कि ये लोग जो इंटरनेट पे इतना चिल्लाते हैं शायद थिएटर पे भी आए, पर उसे dcu का रिकॉर्ड चेक कर लेना चाहिए था। लोगों को पुराने dcu से घंटा फर्क नहीं पड़ता, उन्हें तो बस कंप्लेंट करने के लिए कोई चाहिए, थिएटर तो ये जाने से रहे। तो इसीलिए डेविड ने सोचा कि जब किसी को देखना ही नहीं है तो पुराना यूनिवर्स बचा के करना ही क्या है। अरे कोई भी बात तुम इन्हें समझाओ, मजाल है कि इन्हें समझ में आ जाए, पर गाली देने के लिए एक नाम पकड़ लो, इनका शुरू हो जाता है। ये सारा सियापा ना डब्ल्यूबी का किया धरा है। जब स्टार्टिंग में फिल्में फ्लॉप हो रही थी, जब लोग इविल सुपरमैन और किलर बैटमैन को देखने नहीं जा रहे थे थिएटर में, जब डायरेक्टर्स को पता नहीं था कि यूनिवर्स में क्या चल रहा है, तभी रिबूट मार देना चाहिए था इनको। कम से कम आज मैं खुशी से हेनरी कैविल को सुपरमैन देख सकता, पर नहीं, डब्ल्यूबी तो चूतिया है, फ्लॉप पे फ्लॉप बनाए गए और चूना लगवाए गए, और आज इतने कर्जे में है कि समझ में नहीं आ रहा है कि मूवीज बनाने में पैसे खर्च करें या बड़े एक्टर्स को हायर करने में। तो अब इनकी औकात ही नहीं है कि ये हेनरी कैविल या बेन एफ्लेक को पैसे दे सकें, तो बहाने बना दे रहे हैं कि हमें जवान एक्टर चाहिए। इन्हें वो एक्टर चाहिए जिनको कोई ना जानता हो, ताकि सस्ते में मूवीज करवा लें, ताकि कम से कम मूवी अगर हिट हो जाए तो उनके पैसों से ये अपने कर्ज चुका लें। पर ये सब तो उसे दिखेगा ना जिसमें अकल हो, उसे थोड़े जिसे लगता है कि snyderverse से बेटर डीसी में कुछ है ही नहीं और नेटफ्लिक्स इसे खरीद सकता है। वहीं बेचारा नेटफ्लिक्स जो रोजाना सेक्स सुक्स वाले शो निकाल रहा है ताकि जो सब्सक्राइबर्स खो रहे हैं उनसे पैसे निकलवा सके। snyder Fans मेरे पड़ोस में मेरी फ्रेंड लिस्ट में भी हैं, पर वो बेरोजगारों की तरह ट्विटर पे दूसरों से लड़ते नहीं फिर रहे। वो वेट कर रहे हैं रेबल मून का और उनके अंदर का डीसी फैन वेट कर रहा है अच्छे दिनों का। पर नहीं, snyder खुशी खुशी अपना कुछ ला रहा है जहां उसे रोकने टोकने वाला कोई नहीं है, जहां वो अपने मन से कैसा भी यूनिवर्स बना सकता है, वो हम क्यों देख लें। हमें तो चाहिए कि snyder अपना काम धंधा छोड़ दे हमारी तरह और डीसी इतने कर्जे में डूब जाए कि 2025 नहीं 2050 तक हमें सुपरमैन की कोई मूवी ना देखने को मिले। और इन सब के बावजूद हम अच्छी डीसी मूवीज चाहते हैं, और जो नहीं चाहते वो डेस्परेटली गालियां दिए जा रहे हैं। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि इनके पास करने के लिए कोई काम कोई धंधा तो है नहीं। इससे अच्छा तो साला हम बॉलीवुड ही मूवीज देखें बस। डीसी ने अभी 100 मूवी कैंसिल की तो उनके टैक्स के पैसों से वो 2-3 मूवीज बनाएंगे, अगर वो चली तो आगे की मूवीज बनाएंगे। तो बड़े एक्टर्स को पैसे तो दूर की बात, अभी मूवी बनाने के पैसे नहीं है इनके पास। अब बस एंड में यही कहूंगा कि snyder की मूवीज एंजॉय करते हो करो, गन की करते हो करो। जैसे ट्विटर इन सबसे पहले हम मूवीज देखते थे, अच्छी लगती थी तारीफ करते थे, बुरी लगती थी तो गाली देकर भूल जाते थे। और मूवीज तो होती ही है एंटरटेनमेंट के लिए, अपनी लाइफ को खुद को ही जीना है भाई, और उसके लिए काम और पढ़ाई करना ही होगा। dcu पूरा उस हालत में था कि उसे सालों पहले ही रिबूट कर देना चाहिए था जब डीसी के पास पैसे थे, पर अब तो बड़े एक्टर्स को भी हायर करने के पैसे नहीं है। पर जैसे हमने तीनों स्पाइडरमैन को एंजॉय किया है, अगर मूवीज अच्छी हुई तो आने वाले dceu को भी एंजॉय करेंगे। जो बदला नहीं जा सकता उसके चक्कर में टॉक्सिक बनने से क्या होगा। और हाँ, जाते जाते एक बात बोल दूं कि ऊपर जो मैंने इतना बड़ा मोनोलॉग बोला है वो सिर्फ टॉक्सिक फैंस के लिए है, टॉक्सिक snyder Fans के लिए है या टॉक्सिक डीसी फैंस के लिए है, वो किसी भी अदर इंसान के लिए नहीं है।
ओके बाय, मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बी फैंटास्टिक।